तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मज़ेदार एपिसोड में। आज का एपिसोड होने वाला है बहुत ही स्पेशल, क्योंकि हम लोग अभी तक अलग-अलग कंट्रीज़ की पार्टीज डिस्कस करते हैं, नाइट लाइफ डिस्कस करते आए हैं, पर बहुत सारे हमारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो बाहर पढ़ना चाहते हैं, वहाँ की वीज़ा फॉर्मेलिटीज़ के बारे में जानना चाहते हैं और बहुत सारी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं अलग-अलग कंट्रीज़ के बारे में। बहुत सारे मिथ्स होते हैं, बहुत सारे, अ, अफवाहें सुनी होती है हमने, जिनको आज हम क्लियर करेंगे, स्पेशली यूएसए के बारे में। आज हमारे साथ है sanjay kaushik सर। अ, ये यूएस एम्बेसी में काम कर चुके हैं और अभी ये, अ, वीज़ा स्पेशलिस्ट इन्हें कह सकते हैं। यूएस वीज़ा के लिए स्टूडेंट्स को वीज़ा कराना, टूरिस्ट वीज़ा कराना। तो यूएस वीज़ा के बारे में पर्टिकुलरली वही बहुत ही मिथ होते हैं कि सबसे मुश्किल है लगना, यूएस वीज़ा मिल गया तो और वीज़ाज आसान हो जाएंगे, पर यूएस वीज़ा मिलता नहीं है। और, अ, बहुत सारे ऐसे हमने डरावनी स्टेटमेंट सुनी हुई है, तो सर से आज वो क्लियर होंगी। Sir welcome.
Thank you so much, thank you for inviting me for this wonderful show. आपके जो मैंने रियल टॉक्स देखे हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग है और जो मकसद है आज, मेरे ख्याल से मकसद हम लोग इसलिए इकट्ठा हुए हैं ताकि जो मिथ हैं, जो अफवाहें हैं कि जैसे आपने सही कहा कि बहुत मुश्किल है, इसको किस तरीके से क्या कर सकते हैं।
जी।
फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली डिजिटल प्लेटफॉर्म बहुत स्ट्रांग हो गया है, बहुत सारे लोग बहुत सारी इन्फॉर्मेशन डालते हैं। तो आज का मकसद है कि इस इन्फॉर्मेशन को हम टर्न करेंगे नॉलेज में और with my experience of good 35 years साथ में विजडम भी लेकर आएंगे ताकि बहुत सारी जानकारी मिले और लोगों को समझ में आए कि इसको किस तरीके से हम आसानी से कर सकते हैं।
सही बात।
सर हम मेजरली बात करने वाले हैं यूएस के बारे में, बट हम ऑस्ट्रेलियन वीज़ा या फिर कनाडा के बारे में भी बात करेंगे, बट मेजरली हम यूएस के बारे में बात करेंगे।
करेक्ट, करेक्ट।
स्टार्ट करते हैं मिथ्स के साथ जो फैल रही हैं। अ, हम, हमने भी यही सुना कि भाई इतना टफ होता है या दो दो साल की लाइन लगी रहती है, नहीं मिलेगा भाई, कैंसिल हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। तो थोड़ा बताइए क्या क्या मिथ्स अभी चल रही हैं और ज़्यादा मार्केट में यूएस वीज़ा को लेकर।
एक सबसे बड़ी मिथ तो ये है कि यूएस वीज़ा सबसे मुश्किल वीज़ा है। तो सबसे पहले तो मैं ये बस्ट करना चाहता हूँ कि जो यूएस वीज़ा है सबसे आसान है, प्रोवाइडेड आपको ये मालूम हो कि आपका मकसद क्या है। अगर आप ये कह रहे हैं कि मैं टूरिस्ट हूँ और आपने कहीं ट्रैवल ही नहीं किया, आपको कहीं का कुछ मालूम ही नहीं है और सीधे जाके खड़े हो गए यूएस वीज़ा की लाइन में कि मेरे को यूएस वीज़ा जाना है, unless you have a reason, भाई आपका वहाँ परिवार रहता है, आपका भाई है वहाँ पर जो वहाँ पढ़ाई कर रहा है और आप उसको मिलने जाना चाहते हैं, तो एक कारण होना चाहिए। सबसे पहले एक कारण होना चाहिए जाने का। जो वीज़ा ऑफिसर है उनकी जो समझ है वो ये है कि जो भी वीज़ा अप्लाई कर रहा है वो एक पोटेंशियल इमिग्रेंट है, वहाँ जाएगा वो रह जाएगा until you show your ties to your home country. अब बहुत सारी मिथ ये है कि लोग ये कहते हैं टाइज टाइज टाइज, उसका मतलब क्या है?
अगर मैं इसको ब्रेक डाउन करूं तो social ties, financial ties and your professional ties to your home country, ये तीन चीज़ जो हैं ये बहुत महत्वपूर्ण होती हैं वीज़ा ऑफिसर को जानना।
तो उनकी थिंकिंग यही होती है कि बंदा सेटल हो जाएगा अगर वो टूर टूरिज्म के लिए भी जा रहा है, तो यही सोचते हैं, तो इसलिए रिजेक्शन ज़्यादा होती है।
देखिए, जैसे मैंने कहा कि अगर किसी ने कहीं ट्रैवल ही नहीं किया है और उसके पास कारण ही नहीं है जाने का और और वो जाके कह रहा है कि मेरे को यूएस वीज़ा चाहिए, तो वीज़ा ऑफिसर को ये समझ में आना चाहिए ना भाई क्यों। तो पहला तो कारण होना चाहिए, उसके बाद आप यहाँ क्या करते हैं, ठीक है ना, आप कितने एस्टैब्लिश्ड हैं, आपका जॉब क्या है, आप फाइनेंशियली प्रोफेशनली या स्ट्रांग है कि नहीं है। तो जो भी कानून है किसी भी कंट्री का आप देख लेंगे, चाहे वो कनाडा हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे यूएस हो, उनका कानून ये कहता है आपके पास जाने का कारण होना चाहिए और उसे स्ट्रांग रीज़न होना चाहिए वापस आने का, ठीक है। जब तक आप ये चीज़ क्लियर नहीं करेंगे तो वो उसकी समझ में कैसे आएगा ये चीज़।
सर, ऐसा भी एक मिथ है कि पर्टिकुलरली ट्वेंटी टू थर्टी की एज में जो बच्चे होते हैं वो जाएंगे वो तो पक्का ही रुक जाएंगे, क्योंकि उस एज में मतलब हमारे पास इंडिपेंडेंटली कोई प्रॉपर्टी ओन्ड नहीं होती जो हम दिखा पाएँ, या बहुत सारे जॉब कर रहे होते हैं लोग जो इतना स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड भी नहीं दिखा पाते, तो उस केस में क्या सही रहता है या उस केस में उनका नहीं जाना चाहिए, उन्हें रिजेक्ट ही करेंगे, क्या सीन रहता है?
अब ये डिपेंड करता है अगर हम कौन सी वीज़ा कैटेगरी की बात कर रहे हैं। अगर हम बात कर रहे हैं स्टूडेंट वीज़ा की, तो यही एज ग्रुप है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा वीज़ाज लगेंगे। राइट? एक स्टूडेंट को भी ये समझना चाहिए कि वो पढ़ने क्यों जाना चाहता है, करेक्ट। अगर हम टूरिज्म की बात करेंगे, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि एक जो टूरिस्ट है उसको ये मालूम होना चाहिए, उसके पास एक कारण होना चाहिए जाने का और वापस आने का, राइट। अगर वो क्लैरिटी से वो समझाएगा वीज़ा ऑफिसर को तो हंड्रेड परसेंट उसकी जो एप्लीकेशन है वो कंसिडर होगी। और जो स्टूडेंट्स में जो मिथ है कि यार मैंने इतनी मेहनत करी है, मैंने अपने एस ओ पीज़ लिख दिए, आई ट्वेंटी आ गया, आई ट्वेंटी आ गया। अब आई ट्वेंटी के बारे में बहुत सारा लोग बात करते हैं कि आई ट्वेंटी आ गया तो आपका वीज़ा लग जाएगा, राइट। आई ट्वेंटी ज़्यादा करके लोगों को ये समझ में आता है कि जो आई ट्वेंटी है वो यूनिवर्सिटी से आ रहा है, पर अगर हम आई ट्वेंटी जो वहाँ का एडमिशन आता है अगर हम उसको ध्यान से देखेंगे तो वो आ रहा है डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी और U S C I S, United States Citizen and Immigration Services. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वहाँ की एजेंसीज हैं जिनको ये मालूम है कि ये आई ट्वेंटी अक्रेडिटेड यूनिवर्सिटी से आ रहा है, जिसने वहाँ की गवर्नमेंट से वो परमिशन ली है कि हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को बुला लें। एक हो गया आई ट्वेंटी आना, दूसरा हो गया जब हम वीज़ा अप्लाई करते हैं तो उसके अंदर हम कैसे क्वालिफाई करेंगे वीज़ा के लिए, वो भी स्टूडेंट्स को जानना ज़रूरी है। अब आपने वीज़ा फॉर्म भरा, आपने सारी फीस जमा कराई और आप वहाँ जाके लाइन में खड़े हो गए और वीज़ा ऑफिसर ने आपसे क्वेश्चन पूछे, क्योंकि इंटरव्यू बेस्ड है, इंटरव्यू सब्जेक्टिव होता है, आप क्या कह रहे हैं और मैं क्या समझ रहा हूँ, दो अलग चीज़ें हो सकती हैं। तो हमको ये समझना है कि वो क्या समझना चाहता है वीज़ा ऑफिसर, राइट। तो अगर हम उसको उस तरीके से समझाएंगे तो उसकी समझ में ज़्यादा बेहतर आएगा।
ठीक है ना? और बहुत सारे लोग हैं जो स्टूडेंट वीज़ाज या आई ट्वेंटीज़ मंगाते हैं, लेकिन आई ट्वेंटी के बाद एक स्टूडेंट की प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है, जिसके बारे में हम विस्तार से भी बात कर सकते हैं अभी आगे।
तो सर बताओ ना कि वो मतलब क्या सही तरीका है कि वो मतलब जैसे आप कह रहे हो उसे क्या समझ आना चाहिए, तो एक स्टूडेंट के लिए क्या ज़रूरी है कि वो उसे क्या समझाए?
उसकी तैयारी कैसी होनी चाहिए बेसिकली?
सो, तैयारी करने की ज़रूरत होनी नहीं चाहिए, पहली चीज़। क्यों? क्योंकि जो आज हम कर रहे हैं, या हम सड़क पे चलते हैं, या हम कोई प्लेटफॉर्म पे या कोई ऐड पढ़ते हैं या अखबार पढ़ते हैं, तो हमारी तैयारी वहीं से शुरू हो जाती है। अब वो कैसे होती है? मान लीजिए कि अब जैसे मैं हूँ, मैं कंसल्टेंट हूँ, मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं from various walks of life. एक स्टूडेंट को मैं इंटरव्यू करूँगा जो जा रहा है डेटा साइंस के लिए, उसके इमीडिएटली बाद आ जाएगा कोई जो जा रहा है कंप्यूटर साइंस पढ़ने, एक दूसरा आ जाएगा जो मैनेजमेंट करने जा रहा है, एक फाइनेंस करने जा रहा है, एक ऑपरेशंस में जा रहा है। अब मैं इतनी सारी पढ़ाई तो नहीं कर सकता, तो कहाँ से ये नॉलेज आती है? बात करके, समझ के एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, फिर उनकी तैयारी बताऊँगा। एक स्टूडेंट आए मेरे पास, और इससे भी पहले मैं ये कहूँगा कि एक स्टूडेंट को सबसे पहले ये जानना चाहिए कि मैं ये पढ़ाई क्यों करना चाहता हूँ, मेरे करियर ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, राइट। अगर मेरा करियर ऑब्जेक्टिव मुझे मालूम है कि मेरे को डेटा साइंटिस्ट बनना है और इस कंपनी में काम करना है, फॉर एग्जांपल मेरे को काम करना है ई एन वाई के अंदर या याहू के अंदर या गूगल के अंदर, तो उस कौन सी पोजीशन पे काम करना है। तो अगर मैं बैकवर्ड अपनी जर्नी करूँगा तो ईजी हो जाएगा फॉर एनीथिंग। हम लोग रोज़ ये करते हैं लेकिन भूल जाते हैं, राइट। अब जैसे मेरे को गुड़गांव से नोएडा आना था, तो पहले मैंने सोचा कि मेरे को नोएडा जाना है, फिर मैं गाड़ी में बैठा, फिर टाइमिंग करी, नॉट कि मैं गाड़ी में बैठ गया और फिर सोचा अब चलते हैं कहीं, राइट। तो सिंपल उसको रखेंगे, जितना सिंपल रखेंगे उतना ईजी हो जाएगा। ओके, अब डेटा साइंस पढ़ना है, डेटा साइंस में मुझे क्या क्या पढ़ना है, मेरे कोर्स में क्या आएगा, मेरा करिकुलम क्या होगा, इसके करियर ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, उसके बेसिस पे मैं यूनिवर्सिटी ढूंढूंगा। ठीक है, अब जैसे मैंने शुरू में कहा था कि बहुत सारे लोग यूनिवर्सिटीज़ आप जाओगे वो बोलेंगे इस यूनिवर्सिटी में चले जाओ, लेकिन एक स्टूडेंट को ये मालूम होना चाहिए कि मैं इस यूनिवर्सिटी में जाऊँ तो क्यों जाऊँ, वहाँ पे ये पढ़ाई हो रही है कि नहीं हो रही है, वहाँ पे जो प्रोफेसर्स हैं वो ये चीज़ पढ़ा रहे हैं, उन्होंने क्या रिसर्च करी है, राइट। तो फिर आपको कोर्स कंटेंट पता चलेगा। अब वीज़ा ऑफिसर पूछेगा what is the purpose of your visit. इससे पहले मैं सारे जो स्टूडेंट्स हैं मैं उनसे ये कहता हूँ कि जब आप वीज़ा अप्लाई करने जाते हो तो क्या वीज़ा ऑफिसर आपको जानता है? तो आंसर है नहीं जानता, राइट। कितने लोग वीज़ा लाइन में खड़े हुए हैं? 800 लोग, राइट। उसके पास कितना टाइम है? 2 से 3 मिनट। उस 2 या 3 मिनट में क्या वो आपको जान सकता है? नहीं जान सकता। तो इन्फॉर्मेशन आपने देनी है जो रेलेवेंट होनी चाहिए, राइट। वॉलंटरीली आपको करना है। Why do you want to go to the US? अब इसके मोस्ट ऑफ द टाइम एक क्लीशेड आंसर जो है आप सब जगह सुनते हैं, जो वीज़ा ऑफिसर पक जाता है सुन सुन के, कि मैं यूएस पढ़ने जाना चाहता हूँ क्योंकि वहाँ की पढ़ाई बड़ी अच्छी है, ग्लोबल रिकग्निशन है, रिसर्च ओरिएंटेड है, प्रैक्टिकली डिजाइंड है। ये आंसर कौन दे रहा है?
कोई भी दे सकता है, एक डॉक्टर भी दे सकता है, एक साइंटिस्ट भी दे सकता है, एक अंडरग्रेड भी दे सकता है। अगर मैं इस आंसर को चेंज करता हूँ और कहता हूँ कि sir I have done my bachelor's B Tech in computer science और मैं दो साल से इस कंपनी में काम कर रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कि टेक्नोलॉजी कैसे चेंज हो रही है और मेरे को डेटा साइंस में स्पेशलाइजेशन करनी है क्योंकि जब मैं वापस आऊँगा तो मैं एक बेटर जॉब प्रॉस्पेक्ट्स के अंदर मैं अपनी करियर ग्रोथ कर सकता हूँ। तो मैंने उसको कारण बताया जाने का, क्या स्किल सेट्स, इंपॉर्टेंटली वापस आने का कारण मैंने उसको एक सटल तरीके से समझा दिया।
वापस आने का।
स्टूडेंट्स के उस पर भी वो देखते हैं कि ये वापस आ, आएगा क्योंकि स्टूडेंट्स का तो ये भी एस्पिरेशन होता है कि हम वहीं पे जॉब करें वहीं पे सेटल हो जाएँ। तो तब भी रीज़न देना पड़ता है कि भाई झूठ मूठ के लिए बोल दो कि भाई आ जाऊँगा मैं।
<laughs> सो गुड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन में से बहुत सारे स्टूडेंट्स आके कहते हैं। अब uh, हमको ये समझना है कि जो वीज़ा लॉ है वो लॉ इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है। सो दो चीज़ें इसके दो पार्ट्स हैं। पहला तो ये पार्ट है कि ये आज मैं कौन सी वीज़ा के लिए जा रहा हूँ, आज मैं स्टूडेंट वीज़ा के लिए जा रहा हूँ, तो मेरा पर्पस क्या होना चाहिए, पढ़ाई, करेक्ट। उसके बाद वो कहते हैं कि अगर आपने वहाँ जॉब करना है तो आपके आई ट्वेंटी के अंदर ही बिल्ट इन है OPT, which is called as optional practical training. उसके अंदर एक मैनेजमेंट प्रोग्राम है और एक है STEM program, science, technology, engineering and mathematics. अगर आप इस प्रोग्राम में जाते हैं तो आपको 36 मंथ्स का स्टे बैक मिलता है to do your OPT, optional practical training, right. तो वो अलाउड है, करेक्ट। और उसके बाद अगर आप इतना कंट्रीब्यूट कर रहे हो एक कंपनी के लिए तो कंपनी आपके लिए एच वन फाइल करेगी, करेक्ट। तो वो एक प्रोसेस है ना, तो अगर उस प्रोसेस पे वो ध्यान रखेंगे तो प्रोसेस होगा। लेकिन आज मैं कौन से वीज़ा के लिए जा रहा हूँ, आज मेरी इंटेंशन क्या होनी चाहिए, स्टडीज़। सो मेरे को क्या प्रोजेक्ट करना है that I am going to study there and I want to come back, not that I will come back, I want to come back because of these reasons. हमको अपनी इंटेंशंस क्लियर करनी है कि मेरा करियर ऑब्जेक्टिव क्लियर है।
सर स्टूडेंट वीज़ा के लिए ऐसा भी कुछ होता है कि जिस बंदे ने अ, अपने अ, पढ़ाई के लिए खुद पे लोन ले रखा है तो वो क्या रोल प्ले करता है वीज़ा के वीज़ा अप्लाई करने के लिए?
Again it's a very good question, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन स्टूडेंट्स आते हैं और बहुत सारे अगेन प्लेटफॉर्म पे ही लिखा हुआ है, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, कि अगर आप एजुकेशन लोन लेंगे तो आपका वीज़ा आराम से हो जाएगा, करेक्ट। अब हमको इसमें डिफ्रेंशिएट करना है between the availability of funds, right, which you can show through education loan. Visa law क्या कहता है, store strong strong ties to your home country. Strong ties का क्या मतलब है, social ties, financial ties, and then your professional goals. Financial ties, अगर आपने लोन लिया भी है तो भी आपको ये बताना है कि आपके पेरेंट्स सक्षम हैं, उनकी एक, अब कल्चरल डिफरेंस क्या है इंडिया के अंदर, हम लोग काम करते हैं, पैसा जोड़ते हैं, घर खरीदते हैं, शादी करते हैं, तो हमारा एक प्रोसेस है। अब कल्चरल डिफरेंस क्या है America में, खर्चा पहले करते हैं, तभी वो रोते रहते हैं ना कि हमको बिल्स जमा करने, बिल्स जमा करने। अगर वो कह रहा है, जो अमेरिकन है जो इंटरव्यू ले रहा है, अब वो ये कह रहा है कि यार पहली चीज़ तो ये अट्ठारह साल से ऊपर है, राइट, इसके पेरेंट्स इसको सपोर्ट कर रहे हैं, उसको तो यही नहीं समझ में आता कि क्यों कर रहे हैं, <laughs> करेक्ट। पर ये तो इंडिया है, यहाँ तो हमारा कल्चरल फैब्रिक ही ऐसा है कि अगर आज मेरा बेटे की शादी भी हो गई है या अब मेरी माँ है, वो आज भी मेरे को सपोर्ट करेगी, मैं अपने बेटे को सपोर्ट करूँगा। ये कल्चरल डिफरेंस है। तो अगेन वीज़ा ऑफिसर को क्या समझाना है, कल्चरल डिफरेंस हो गया ना। अब मैं बोला I have taken an education loan, वो बोलेगा अच्छा ये इसने लोन लिया है तो ये वापस कैसे करेगा, तो हो सकता है वहाँ जॉब करेगा।
तो एक्सप्लेन करना है कि हमारे मॉम डैड केपेबल हैं, को पे बैक कर देंगे।
एग्जैक्टली करेक्ट। नहीं तो उसमें क्या बोलेंगे that my family is going to take care of my expenses, my family has an annual income of so much, annual income उनके लिए ज़रूरी है, right. We have savings and investments of so much, we also own properties worth so much. In addition to this I have taken an education loan through which I can pay the tuition fees, right. आपने फाइनेंशियल टाइज एस्टैब्लिश कर दी। अगर मैं अगर मैं सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट्स भी ले जाता हूँ तो भी मेरे पेरेंट्स का सर्वाइवल है यहाँ पर। तो ये समझना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत प्रोपोगेट करते हैं कि आप एजुकेशन लोन ले लो, एजुकेशन लोन ले लो, डिसबर्स कर लो, ठीक है ना। वो समझना पड़ेगा कि माइंडसेट क्या है।
बेसिकली ऊपर ऊपर से बात नहीं करनी, डिटेल में समझाना ऑफिसर को बैठ के, तो वो समझेंगे और फिर वीज़ा रिजेक्ट होने के चांस कम है।
और सर अगर स्कॉलरशिप्स की बात करें उसमें इजी होता है आपको मिल मिल जाना वीज़ा, क्योंकि स्कॉलरशिप तो यूनिवर्सिटी से ही मिल जाती है।
तो इसको अगर मैं इस तरीके से देखूं कि अगर it's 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 a good thing कि आपको स्कॉलरशिप मिली है, मेरे लिए बहुत गर्व की बात है यार स्कॉलरशिप मिल गई। अब मेरे को देखना है वीज़ा ऑफिसर क्या सोच रहा है। अगर मैं कहता हूँ why have you chosen this university, I have chosen this university because I am getting a scholarship. इसका मतलब कि आपके पास अच्छी यूनिवर्सिटीज़ भी एडमिशन थे, लेकिन आपके पास फाइनेंशियली आप इतने स्ट्रांग नहीं हो, इसलिए आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो। ये एक सोच हो सकती है, राइट। सब्जेक्टिव है इंटरव्यू, तो इसको प्रेजेंट कैसे करना है, राइट। अब most of the PhD students full scholarship मिलती है, लेकिन मैं तब भी उनसे कहता हूं कि आप फाइनेंशियल टाइज ज़रूर दिखाइए, आप अपने को प्रोजेक्ट कैसे करते हैं, आप दिखा क्या रहे हैं या उसको क्या समझा रहे हैं। तो समझना बहुत ज़रूरी है कि वीज़ा लॉ क्या कहता है। अगर हम उस तरीके से चलेंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा, नहीं तो कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसको समझना बहुत ज़रूरी है, उसको समझाना और सीक्वेंस बहुत ज़रूरी है अपने आंसर का, ठीक है ना। हम लोग सब इंसान हैं, राइट। कई बार ऐसा होता है कि हम अपने फादर के पास गए और हमने बोला कि हमें जूता खरीदना है, वो भड़क गए, अरे क्यों खरीदना, अभी तो लिया है। अगर मैं बोलूँगा कि यार मेरे स्कूल में ना स्पोर्ट्स डे है और मेरे को कॉम्पिटिशन में भाग लेना है और मेरा जूता फट गया है, तो अगर मैं ये जूता लेके जाऊंगा, मैं प्रैक्टिस करूंगा तो समझ में आएगा। अब मैं सीधा जाके बोलूँ, पर उनके उनके पास डेटा है, वो डेटा इंस्टेंटली सामने आएगा। Why have you chosen this university? Because I am getting hundred percent scholarship. उसका दिमाग चला डर
फाइनेंस में दिक्कत है।
कि क्या है भाई, कॉम्प्रोमाइज कर रहा है, इज ही अ स्टूडेंट? तो अब क्योंकि इतने साल हो गए काम करते हुए, तो कुछ मैंने डायलॉग्स निकाले हैं। वो डायलॉग्स ये हैं कि दो किस्म के स्टूडेंट हैं जो वीज़ा अप्लाई करते हैं, एक वो जो America जाना चाहते हैं, एक वो जो America जाके पढ़ना चाहते हैं। तो फ़र्क है, है कि नहीं?
<laughs> ये वाले ज़्यादा हैं कि जो सिर्फ जाना चाहते हैं।
नहीं यार, मैंने ना अब रिसेंटली मैंने बहुत चेंज देखा है, बहुत चेंज देखा है।
अच्छा।
और नॉट ओनली जिस जिस इंडिया के पार्ट को हम सोचते थे कि यहाँ से बहुत लोग चले आते हैं, वहाँ से भी लोग पढ़ने जा रहे हैं और जो प्रॉपर प्रोसीजर है उसके थ्रू जा रहे हैं, you know. और ये मेरे को पाँच छः साल पहले समझ में आ गया था कि यार ऐसा होने वाला है, और ऐसा हुआ। अब लोग जीआरई को देने से डरते हैं, जी मैट देने से डरते थे। आज बहुत लोग अच्छा स्कोर लेके आ रहे हैं from tier tier two cities and tier three cities also, जो इंडिया के लिए एक बहुत अच्छी बात है।
अच्छा सर, ये जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जैसे कि हार्वर्ड कह लो और भी बहुत सारी हैं फेमस, तो ये सब क्या देखती हैं वैसे? आ,
देखो जो जो ये वाली यूनिवर्सिटीज है जिनको हम आईवी लीग बोलेंगे, हार्वर्ड हो गया, स्टैनफोर्ड हो गया, येल हो गया, you know, तो ये यूनिवर्सिटी जो हैं वो आपकी कैलिबर <coughs> को देखते हैं कि आपने क्या पढ़ाई करी है, आपकी जो एस ओ पीज़ हैं, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, वो कितना स्ट्रांग है, वो बात क्या करता है, ठीक है ना। एक जेन्युइन बात होनी चाहिए उसके अंदर, ये नहीं कि मतलब बहुत उसके अंदर हमने फूल फाल जोड़ दिए और ये सब कर दिया, नहीं, एक जेन्युइन। और दुनिया के अंदर आज आप लोग भी समझ रहे हैं और हम भी समझ रहे हैं, और जब हम एसओपी लिखेंगे उसमें भी समझना चाहिए लोगों को कि failure is not a bad thing. लोग उसको छुपाते हैं। यार मैंने मैं उनसे पूछता कि भाई आपने क्या फेल किया, आपने आप किस चीज़ पे आप गर्व करते हैं, तो थोड़ा सा ना, अगर आप किसी से भी क्वेश्चन पूछेगा थोड़ा सा हिल जाएगा, यार मैं क्या बताऊं। तो जब तक आप फेल नहीं करेंगे और उसको ओवरकम नहीं करेंगे तब तक आप आगे बढ़ेंगे कैसे? तो फे, फेलियर्स को डालना और उसको आपने कैसे ओवरकम किया, आपके अंदर कितना मेटल है वो देखना, और आप कंट्रीब्यूट क्या करोगे। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हमें मिले, राइट, कि मेरे को ये चाहिए, ये चाहिए, अरे भाई मैं क्या दूंगा, मेरा मैं अपने साथ अपना कल्चर लेके आ रहा हूँ, मैं अपनी एक अंडरस्टैंडिंग लेके आ रहा हूँ, ठीक है। इंडिया का कल्चर बहुत आज पूरे दुनिया में इसके बारे में बातें हो रही हैं कि इंडिया का कल्चर क्या है, मैं वो लेके आ रहा हूँ। मेरी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स जो है वो एक बाहर वाले देश से बहुत ज़्यादा है। यहाँ से निकलते ही हमारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है ट्रैफिक को लेके, गड्ढे को लेके, पर हम सॉल्व करते हैं ना एवरी डे। हम कैसे वो सॉल्व करते हैं, हमने क्या क्या चीज़ें सॉल्व करी हैं, अगर हम उसको मेंशन करेंगे आपका केस बहुत स्ट्रांग हो जाएगा।
बट सर ओवरऑल आप वैसे रेकमेंड क्या करते हो कि यूएस जाना चाहिए इंडियंस को? मतलब क्या वहाँ पे Jobs हैं या या वहाँ पर लाइफ अच्छी है नहीं है फॉर स्टूडेंट्स जो आपके पास आते हैं? क्योंकि आप और भी कंट्रीज़ के लिए कंसल्टेशन करते हो तो पर्टिकुलरली यूएस के लिए आप रेकमेंड करते हो लोगों को?
सो, जब मेरे पास कोई आता है पेरेंट्स या कोई बच्चा तो पहला मेरा क्वेश्चन ये होता है कि भाई जाना क्यों है? ठीक है ना, जाना ही क्यों है यार, मतलब इससे बढ़िया जगह तो कुछ है नहीं। आपको जो भी करना है आप यहाँ कर सकते हो, आपको पढ़ाई करनी है, हमारे पास बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं। लेकिन जैसे मैं शुरू में भी बता रहा था कि एज पेरेंट्स, और अगर मुझे ये मालूम होना चाहिए कि मेरा जो जिससे मैं कम्पीट कर रहा हूँ वो क्या कर रहा है, तो डेफिनेटली बाहर जाना चाहिए। एज पेरेंट्स मैं बोलूँगा कि एक अपॉर्चुनिटीज़ बच्चों को दिखाना कि पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, आप वो जाके अचीव करो, ठीक है, चाहे वहाँ करो चाहे यहाँ करो, वो ज़रूरी है। और अगर हम पढ़ाई की बात करेंगे तो डेफिनेटली यूएस स्टैंड्स आउट, क्योंकि वो रिसर्च बहुत है, ठीक है। अब रिसर्च से क्या का मतलब क्या होता है? रिसर्च का मतलब होता है कि मान लीजिए कि मैं आज साइकेट्री के अंदर या सोशियोलॉजी के अंदर कुछ करने जाना चाहता हूँ, तो उनके पास बहुत सारे पेपर्स हैं, लाइब्रेरी है जिसको मैं रेफ़र कर सकता हूँ, ठीक है। जब मैं उनको रेफ़र करूँगा तो वो चीज़ मेरे साथ रहेगी, और जब मैं उसकी प्रैक्टिस करूँगा तो वो चीज़ सामने आएगी, और फिर जो ब्रेक थ्रूज मिल रहे हैं फ्यूचर, राइट, उसके बारे में पता चलेगा। तो वो सारी चीज़ें मैं इनकॉर्पोरेट कर सकता हूँ। और बहुत सारे लोग आ, ये भी बात करते हैं कि एक ब्रेन ड्रेन है कि यार हमारा जो अच्छा वाला जो यूथ है वो बाहर चला जाता है, वो वहाँ रह जाता है, राइट। लेकिन अगर हम होलिस्टिकली देखेंगे आज के टाइम में जो हम डिजिटल प्लेटफॉर्म है, तो वो लाइंस तो ब्लर हो गई ना। आज मेरा एक दोस्त है, वो डॉक्टर है, और अगर मुझे कोई तकलीफ़ है या मेरे एक पेशेंट को तकलीफ़ है तो मैं अपने दोस्त से शेयर कर सकता हूँ, वो मेरे को एक सोल्यूशन दे सकता है, राइट। तो वो फ़ायदा किसका हुआ? मेरे दोस्त को यहाँ या मेरे पेशेंट को यहाँ, राइट। या अगर मैं कोई सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहा हूँ और वो सॉफ्टवेयर में मेरे को मालूम है यार मेरा क्लासमेट जो है उसने इसमें स्पेशलाइजेशन करी, मैं यहाँ अटक रहा हूँ, तो मैं उसको भेजता हूँ, वो कहता है यार इसके अंदर ये बग है, आप ये हटा दो। तो बहुत सारी चीज़ें आज ख़त्म, जो वो लाइन्स हैं वो ख़त्म हो गई हैं। और हमारे जो जितने भी आज वर्ल्ड की जो बिगेस्ट कंपनीज हैं, उनके जो सीईओज हैं हमारे इंडियंस ही हैं मोस्ट ऑफ देम। और कई लोग जो हैं बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स इंडिया वापस आ गए वहाँ से पढ़ाई करके, बड़े हॉस्पिटल संभाल रहे हैं। तो पहली चीज़ इंडिया जैसी जगह है नहीं, बाहर जाना चाहिए, डेफिनेटली जाना चाहिए, पढ़ाई करना चाहिए, मुझे देखना चाहिए मैं कम्पीट किससे कर रहा हूँ, और वो चीज़ अगर मैं टेक्नोलॉजी यहाँ लेके आता हूँ और यहाँ उस चीज़ को डेवलप करता हूँ तो मैं इंटरनेशनली कंप्लीट कर सकता हूँ ना। मेरा जो प्रोडक्ट होगा वो इंटरनेशनल में जब जाएगा मार्केट में तो इक्विवेलेंट होगा।
बट सर जैसे कि यूएस में अभी मार्केट उनकी काफ़ी डाउन है, रिसेशन चल रहा है, तो क्या स्टूडेंट्स के लिए Jobs हैं वहाँ पे अवेलेबल या फिर नहीं है, तो थोड़ा आप बताओ।
जब जब मार्केट डाउन होती है तब लोग शेयर्स खरीदते हैं, जब मार्केट अप होती है तब वही, अगर अगर रिसेशन है तो ये टाइम है पढ़ने का।
हाँ।
रिसेशन नीचे तो नहीं रहेगा, कोई भी कंट्री नीचे तो नहीं रहेगी ना, उसने ऊपर उठाना ही है।
तो यूएस का जो बेनिफिट है या इंटरनेशनल स्टडीज़ का बेनिफिट है, आप अपनी पढ़ाई को जल्दी ख़त्म कर सकते हैं या उसको प्रोलॉन्ग कर सकते हैं। अगर रिसेशन है तो जो स्टूडेंट्स हैं वो अपना जो सेमेस्टर है वो उसको एक्सटेंड कर लें, उसकी पढ़ाई और करें, उसके अंदर स्पेशलाइजेशन करें और फिर जैसी मार्केट अप हो तो मार्केट के अंदर लें। और जो स्टूडेंट्स हैं एच वन के लिए, पहले तो जो स्टूडेंट जा रहा है उसको मैनेजमेंट वाले को एक साल का ओपीटी मिलता है, ऑप्शनल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, जिसके अंदर वो मार्केट में जाके Jobs कर सकता है। और अगर वो अच्छा काम करेगा, अपनी स्किल्स दिखाएगा, तो कंपनी उसके लिए एच वन फाइल करेगी, ठीक है। उसी तरीके से जो स्टेम प्रोग्राम है उनको थर्टी सिक्स मंथ्स का मिलता है। थर्टी सिक्स मंथ्स का मतलब हो गया उसको चार बार ऑप्शन मिलता है या अपॉर्चुनिटी मिलती है to file is H one. चार बार तो बहुत है, निकल ही जाएगा, है ना।
सर बट ऐसा भी कहा जाता है यूएस की पढ़ाई is comparatively very very expensive बाकी कंट्रीज से, ऐसा सच में है या ये भी एक मिथ ही है?
ये यार मिथ है, you know, बहुत बड़ा मिथ है, ठीक है। अगर मैं अंडरग्रेड की बात करता हूँ, जो अंडरग्रेड का मतलब हो गया ट्वेल्थ के बाद जाके बैचलर्स करना, जो चार साल का, वो एक्सपेंसिव है, ठीक है ना।
बी बैचलर्स डिग्री।
<coughs> और जो मास्टर्स है रिलेटिवली उतना एक्सपेंसिव नहीं है, क्योंकि while you are studying you also get the option of CPT, which is called as curriculum practical training, जिसके अंदर आप ट्रेनिंग कर सकते हैं और आपको परमिशन लेके अपनी यूनिवर्सिटी से, और आप वहाँ पे इंटर्नशिप भी कर सकते हैं।
You get paid for it.
तो अब
You get paid for it, या क्योंकि तभी वो, लेकिन आपका जो आई ट्वेंटी है, इस आई ट्वेंटी को आप प्लीज़ ध्यान से पढ़िए सब। उसके अंदर एक लिखा होता है ट्रैवल ऑथराइजेशन, एक लिखा होता है वर्क ऑथराइजेशन। आप जो भी वाइल स्टडिंग या after completing your studies under CPT या OPT, until you get the permission signed by your ISSO office, International Students and Scholars Office, आप प्लीज वो जॉब मत करिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये गलती कर जाते हैं। उनको जॉब मिल जाती है, वो कहते हैं यार ट्वेंटी आवर्स तो अलाउड है, मैं शुरू हो जाता हूँ। लेकिन अगर आप मैकेनिज्म समझेंगे, जब भी स्टूडेंट वहाँ जाते हैं उनको सोशल सिक्योरिटी कार्ड मिलता है, और जहाँ वो जॉब करते हैं उनको सोशल सिक्योरिटी नंबर देना पड़ता है, क्योंकि अगर कोई पेमेंट कर रहा है तो उसको वो सोशल सिक्योरिटी में डालना पड़ेगा, नहीं तो वो क्लेम कैसे करेगी। और अगर आपका जॉब की, आपको जॉब ऑथराइजेशन नहीं मिली है तो इलीगल हो गई, राइट। तो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स कर जाते हैं स्टूडेंट्स, तो उनको ध्यान रखना पड़ेगा कि हम ओपीटी और सीपीटी के अंदर अगर मुझे मिल भी गई है तो मुझे उसके अंदर स्टेप इन कैसे करना है।
और सर वहाँ पे थोड़ी ऐसी प्रेफरेंस भी है कि गोरों को प्रेफर करते हैं वो पहले, इंडियंस को बाद में जॉब देने के लिए, ऐसा कुछ है क्या वहाँ पे?
अगेन मैं बोलूँगा इट्स अ गुड क्वेश्चन। इसका, इसका एक बिजनेस है, राइट, और मेरे को वो बिजनेस चलाना है, तो मैं किसको हायर करूँगा, जो मेरे को कंट्रीब्यूट करेगा या जो वहाँ का सिटीजन होगा?
कंट्रीब्यूट बेसिकली, हाँ।
जो कंट्रीब्यूट करेगा, राइट। लेकिन अब वहाँ की जो हर जो गवर्नमेंट है, हर गवर्नमेंट को अपने सिटीजन का ख्याल रखना है, लाइक वो बोलते हैं कि पहले ऑप्शन इनको दो, तो वो तो उनकी अपनी जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो तो फॉलो करेंगे, लेकिन अगर किसी को हायर करना है जो उसको कंट्रीब्यूट करेगा तो वो उसको कंट्रीब्यूट करेगा जिसकी स्किल्स हैं, तो एक होता है, अगर हम बात करें Harvard, you know, Yale, Stanford, तो उसमें पढ़ने से मतलब ये नहीं कि मतलब आपको वो जॉब मिल ही जाएगी, वो ऐसा नहीं है, राइट। आपको वो स्किल डेवलप करना पड़ेगा, आपको वो स्किल अपने एम्प्लॉयर को दिखाना पड़ेगा कि यार मैं ये चीज़ लेके आ सकता हूँ आपके लिए। हार्वर्ड, येल, ये जितनी भी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो आपके लिए एक सिर्फ दरवाज़ा खोल सकती हैं फॉर एन इंटरव्यू, राइट। उसके बाद क्या, तो उसके बाद आपकी स्किल्स, आप कितनी मेहनत करते हो, आप कितना कंट्रीब्यूट कर सकते हो, वो बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए जब स्टूडेंट शुरू करता है तो उसको देखना पड़ेगा कि मैं क्या स्किल डेवलप करना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें इंटरनली शुरू होंगी तो ही जाके आगे बढ़ेंगी वो।
सर ये तो हमने बात कर ली स्टूडेंट वीज़ा के बारे में। अगर किसी को टूरिस्ट वीज़ा लगाना है, उसे घूमने जाना है, तो वो कैसे आ, मतलब अपने वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकता है और कितना आसान है उसके लिए?
देखिए, इसको हम ऐसे, इसको इस तरीके से मैं डिस्क्राइब करना चाहूँगा, जैसे मैंने शुरू में भी कहा कि अगर हम टूरिस्ट हैं तो हमको एटलीस्ट एक टूरिस्ट का वो एक, एक पैटर्न दिखाना पड़ेगा ना। तो जो बच्चे यंग हैं तो वो अगर अभी टूरिज़्म शुरू करें, धीरे धीरे छोटी कंट्रीज़ में जाएं, फिर बड़ी कंट्री में जाएं, उसके बाद अपने को इस्टेब्लिश करें और फिर आप बड़ी कंट्री में जाएंगे तो बेटर रहेगा, राइट। बनस्बत इसके unless you have a reason, भाई मेरा ब्रदर है, कॉन्वोकेशन है, या मेरी सिस्टर है, या मेरे चाचा है, या मामा है। अब उसके अंदर क्या फ़र्क होता, डिफरेंस क्या आता है कि अगर मेरे मेटर्नल अंकल हैं, मेरे मामा जी वहाँ पर हैं, राइट, और मैं वीज़ा अप्लाई कर रहा हूँ, मेरी मदर अप्लाई नहीं कर रही हैं, तो बोलेंगे यार पहला रिश्ता किसका है? बोले तो मदर का है, वो गई नहीं, तुम जा रहे हो, तो लॉजिक नहीं बनेगा ना।
हाँ। तो सर उस केस में अपनी रिश्तेदारी छुपानी चाहिए?
वेरी गुड क्वेश्चन. अब ये क्या होता है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो स्टूडेंट्स हैं, अब आप समझो एक स्टूडेंट है वो पढ़ने जा रहा है कंप्यूटर साइंस और वो डेटा साइंस में जा रहा है, राइट। वो मुझसे आके ये कह रहा है कि सर मेरे, मेरा भाई वहाँ रहता है, पर मेरे को एक कंसल्टेंट ने बोला मेरे को ये नहीं बताना चाहिए। तो मैं अपना सर पकड़ता हूँ, मैं कहता हूँ भाई आप क्या पढ़ने जा रहे हो? कंप्यूटर्स। कंप्यूटर का काम क्या है? डेटा साइंस का काम क्या है? डेटा आर्किटेक्चर का काम क्या है? कि भाई डेटा को निकालेगा और हमारे बेनिफिट के लिए हमको देगा ना, ताकि मैं एक डिसीजन मेकिंग प्रोसेस अच्छा कर सकूँ। अब आप वीज़ा फॉर्म भरते हो, उसमें आप लिखते हो अपने फादर का नाम, अपने मदर का नाम, आपके भाई ने भी वो लिखा था, तो कंप्यूटर क्या करेगा? सामने निकाल देगा।
पता लग जाएगा, सामने आ जाएगा।
तो मैं कहता हूँ भाई अमेरिकन एम्बेसी टाइपराइटर्स पे तो काम नहीं कर रही ना, कंप्यूटर्स पे काम कर रही है, वो दुनिया को पढ़ा रही है डेटा साइंस, साइबर सिक्योरिटी। आप कह रहे हो कि यार उसने बताया ये नहीं लिखना चाहिए, तो ये तो गलत है ना। अच्छा, अब उसका मकसद क्या है, वो ये क्यों पूछ रहा है कि यार लोगों ने कहा है कि अगर मेरा वहाँ कोई रिश्तेदार है या मेरा भाई है तो मेरे को वीज़ा नहीं मिलेगा, कि मैं पोटेंशियल इमिग्रेंट हो जाऊंगा। ये सोच है, पर ये सोच गलत है। ऐसे बहुत भाई बहन हैं, ऐसे बहुत रिश्तेदार हैं जो एक ही यूनिवर्सिटी में भी पढ़ रहे हैं, दोनों की जर्नी अलग है ना। अगर वो पढ़ने गया तो ज़रूरी नहीं है कि आप नहीं पढ़ने जाओगे यार आपको वीज़ा नहीं मिलेगा, ऐसा तो नहीं है, ऐसा कानून में कहीं नहीं लिखा हुआ। बट आपको मालूम होना चाहिए, अगर आप जाओगे और बेवकूफ़ी की बात करोगे तो नहीं मिलेगा ना। आप क्यों जा रहे हो America? जी मेरा भाई भाई वहाँ पढ़ता था, उसने कहा जी बड़ी अच्छी कंट्री है, आपको भी पढ़ना चाहिए। अरे ये कोई बात हुई? आप साठ सत्तर हज़ार डॉलर खर्च करोगे इसलिए। तो अगेन कल्चरल डिफरेंस, हम लोग ज़्यादा बात करते हैं रेफरेंस की, अमेरिकन बात करते हैं रिसर्च की। भाई आप क्यों करना चाहते हो? अगर मैं किसी को बोलूँगा ना कि यार तुम ना ये कोक पी लो या ये वाली जो ड्रिंक पी लो, ये नींबू पानी बड़ा अच्छा है, किसी अमेरिकन को बोलूँगा तो पूछेगा क्यों, क्या है इसके अंदर, क्या डाला है, मुझे दिखाओ क्या डाला है। उनको देखना है। मैं अपने दोस्त को बोलूँगा पीना, हाँ ठीक है, ये हमारा कल्चर है, ठीक है ना। उनका कल्चर है, उनको समझना है कि भाई आप क्यों पढ़ने जाना चाहते हो, आपकी करियर ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आपके गोल्स क्या हैं, आपकी चॉइस ऑफ यूनिवर्सिटी क्यों है, क्या आपने एक ही यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया या अलग में अप्लाई किया। अब कई स्टूडेंट आते हैं जी मैंने तो एक ही में अप्लाई किया वहीं मिल गया, दूसरी में मुझे जाना ही नहीं है, राइट। एक <coughs> आके बोलता है कि जी मेरे को कैलिफोर्निया की यूनिवर्सिटी में जाना है क्योंकि वहाँ का जो मौसम है ना वो इंडिया के हिसाब का है। मैं यार अब मैं उनको एग्जांपल देता हूँ कि मान लो एक यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी इंडिया के अंदर, जो आपको 50% स्कॉलरशिप दे रही है, आपके घर के पास है, आप इंजीनियर बनना चाहते हो और आपको एक मिल गया आईआईटी गुवाहाटी, आप कहाँ जाओगे? आईआईटी गुवाहाटी। क्यों? कि उसका नाम है। तो भाई वहाँ ये तो घर के पास है, 50% स्कॉलरशिप भी दे रही है, यहाँ क्यों नहीं जा रहे हो? तो यहाँ तो नहीं करना, वहाँ जाना है। तो फिर ये अब वीज़ा ऑफिसर क्या बोलेगा, यार are you a student और you want to go to America, ठीक है ना। अच्छा, अब I only apply to one university, why? Because I really like the university. अब मैं उनसे पूछता हूँ जब मैं काउंसलिंग करता हूँ, आप लास्ट टाइम शॉपिंग पे कब गए थे? तो बोला जी मैं हफ्ता पहले गया था। क्या खरीदा? शर्ट। कितने की खरीदी? 2000 की। एक ही दुकान में गए? नहीं सर, चार जगह गया, ढूंढा मैंने, best fit, best colour, best design, लेकिन पढ़ने जा रहा हूँ तो एक ही यूनिवर्सिटी में कर दिया। ये 2000 खर्च करने में आप पांच जगह गए और पढ़ाई जहाँ साठ हज़ार डॉलर खर्च, खर्च कर रहे हो वहाँ एक ही जगह। तो उसका क्या मतलब निकला? या तो इसका कोई रिश्तेदार वहाँ रहता है जो इसको बुला रहा है,
तो मल्टीपल ऑप्शंस लेके चलो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा आप।
रिसर्च ना, चॉइस।
सर अगर घूमने जा रहा है कोई तो उसको मेंशन करना कि कितने दिन के लिए घूमने जा रहा है, वो कितना मैटर करता है?
इसको मैं थोड़ा सा और लंबा करूँगा इस क्वेश्चन को। ओके, इस क्वेश्चन को लंबा कैसे करूँगा कि बहुत सारे लोग आते हैं, कहते हैं कि सर मैं ना अकेले वीज़ा अप्लाई करना चाहता हूँ, अपनी फैमिली को लेके नहीं जाना चाहता हूँ, मेरी वाइफ और मेरे बच्चे को, क्योंकि मैं दिखाऊंगा कि I got strong ties to my home country, मैं वहाँ से आ जाऊँगा। अब मैं कल्चरली समझिएगा, वहाँ पे एक अमेरिकन ऑफिसर बैठी है और वो उसको जाके कहता है कि are you married? Yes. Are you taking your wife? No. वो क्या बोली, अगर मेरा हस्बैंड मेरे को नहीं लेके जाएगा इंडिया तो मैं क्या करूँगी,
हम्म।
मैं तो गुस्सा हो जाऊंगी उससे, लफड़ा हो जाएगा।
लफड़ा हो जाएगा।
<laughs> तो ये जो सोच है, अगर मैं टूरिज्म के लिए जा रहा हूँ, अगर आप यहाँ से अगर मैं जाऊँगा नैनीताल घूमने या शिमला जाऊँगा तो अपनी फैमिली को लेके जाऊँगा ना।
राइट। तो ये तो मतलब ही गलत हो गया, आपकी इंटेंशन ही गलत हो गई। अब अगर मैं घूमने जा रहा हूँ तो मैं मैक्सिमम रहूँगा 20 दिन 25 दिन। अगर मैं कहूँ कि मैं 3 महीने रुकूंगा वहाँ पर, तो अब, अब कैलकुलेशन क्या होगी, आपकी एनुअल इनकम क्या है, राइट, आपके पास सेविंग्स क्या है, करेक्ट। उसके बाद आप 3 महीने वहाँ कहाँ रहोगे, आपके एक्सपेंसेस क्या रहेंगे, आपका ट्रांसपोर्टेशन क्या होगा। अगर मैं कैलकुलेट करूँ जी मेरी सैलरी जो है आठ, आठ लाख है और मैं अगर वहाँ पे 2 महीने रखूँगा तो मेरा एक्सपेंस कितना आएगा, एक साल का खर्चा, पूरी साल की कमाई वहाँ चली जाएगी। बोले तू करेगा क्या? अब कल्चरली क्या हुआ, for them they spend first and earn later, right. तो बोलेगा ये तो साल की तो सारे पैसे चले गए इसके 30 दिन में, 40 दिन में, तो आगे क्या करेगा ये, ये झूठ बोल रहे हैं।
और सर ये भी एक चीज़ है कि अपॉइंटमेंट का बताओ इतना टाइम क्यों लगता है? <laughs> टूरिज्म अगर किसी को वीज़ा चाहिए, स्टूडेंट्स के साथ भी ऐसा होता है कि बहुत टाइम बाद अपॉइंटमेंट मिलती है। थोड़ा एक्सप्लेन करो इसको कि क्या रीज़न है इसके पीछे।
देखो जो, जो मैं यूएस की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि एक तो मैं वहाँ काम कर चुका हूँ एम्बेसी के अंदर, तो मेरे को काफ़ी कुछ मालूम है। दूसरा बहुत ओपन है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूँ 2019, 2018, 17, 16, तो वीज़ा डेट्स की दिक्कत थी ही नहीं, राइट।
हाँ जी।
बिकॉज ऑफ कोविड सबको शट डाउन हुआ और कुछ चीज़ें खुल गई, क्योंकि हमारे को क्या नज़र आता है, जो हमारे को क्या दिखाई देता है, सब कुछ सामने है कि सब कुछ चल रहा है, लेकिन इंटरनल प्रोसेसेस के अंदर जो भी काम है उसके अंदर बहुत सारा हो सकता है उनके पास काम हो। अगर हम इमिग्रेशन की बात करते हैं उनके पास बहुत सारी फाइल्स जो हैं वो पेंडिंग हो सकती हैं। यहाँ पे जो स्टाफ है वो उनको ट्रेन करके स्टाफ और होता है, क्योंकि it's not an easy thing. Visa हमारे लिए आपके लिए एक वीज़ा है, लेकिन ये दो कंट्रीज़ के बीच में डिसाइड होता है। It's called a reciprocity. आप क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, वो दोनों डिसाइड होता है। एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये। तो जो स्टूडेंट्स के लिए अगर हम देखेंगे तो उन्होंने आज से एक महीना पहले ही अनाउंस कर दिया था उनकी वेबसाइट के ऊपर इंपॉर्टेंट नोटिस पर कि जो भी स्टूडेंट्स फॉल में जा रहे हैं, फॉल का मतलब हो गया सितंबर के अंदर, उनकी वीज़ा डेट्स हम जून और जुलाई में निकालेंगे। अगर मैं आज बैठ के वीज़ा डेट्स ढूंढनी शुरू करूंगा तो मुझे मिलेगी नहीं, मैं जो भी कर लूँ। अब इसके अंदर बहुत सारे जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, Instagram है और व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, उसके ऊपर बहुत सारे जो, अ, एजेंट्स हैं वो डालते कि हम वीज़ा डेट दिला देंगे, हम कर देंगे। कोई स्टोर करके नहीं रख सकता वीज़ा अपॉइंटमेंट। नाम और डेट ऑफ बर्थ और पासपोर्ट नंबर के हिसाब से वो चलता है। मैं किसी और का नाम से डेट होल्ड कर लूँ और मैं किसी को भेज दूँ, ऐसा नहीं हो सकता, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। वो लोग केवल और केवल 24 घंटे बैठ के उसको मॉनिटर करते हैं और चेक करते हैं। अगर कोई कैंसिलेशन होती है तो उसको पॉसिबली वो पिक कर लेते हैं, उस मेहनत के वो लोग पैसे लेते हैं।
एज ऑफ now जो टूरिस्ट वीज़ा की डेट है वो है जून 2025 की, आज से एक साल के बाद की।
दिल्ली में है।
दिल्ली में, बॉम्बे में, चेन्नई में सेम है, <coughs> ऊपर नीचे होगा।
अच्छा बॉम्बे में भी सेम।
लेकिन अगर हम उसको ध्यान से देखते रहेंगे तो कई बार अमेरिकन एम्बेसी के पास मान लो कि उनके पास ज़्यादा स्टाफ आ गया या अपॉइंटमेंट्स कम हो गई, तो वो बल्क भी निकाल देते हैं, वो चेक करते रहना पड़ता है, ठीक है। और ये ग्रेजुअली मेरे हिसाब से ठीक हो जाएगा।
पर ऐसा है क्या कि वो टूरिज्म कम चाहते हैं इसलिए कम अपॉइंटमेंट्स और कम लोग?
नहीं, अगर आज भी आप जाओगे वीएफएस ऑफिस के अंदर बाहर खड़े रहोगे तो आपको लगेगा सात आठ सौ लोग तो खड़े हुए हैं, क्योंकि उन्होंने एक साल पहले डेट ले ली थी। तो ये ग्रेजुअली धीरे धीरे ये सब ठीक हो जाएगा, you know, it's just a matter of time, वो सब ग्रेजुअली। अच्छा, मैं तो वहाँ काम नहीं करता तो मेरे को तो उनकी कोई वो करने की ज़रूरत नहीं, ये मैं अपनी आइडियाज़ बता रहा हूँ कि इस तरीके से ये होगा और ये डेफिनेटली ग्रेजुअली ये सब ठीक हो जाएगा डेफिनेटली।
और सर अगर बात करें जैसे हम बिजनेस की बात करते हैं तो दुबई आजकल बहुत प्रमोट कर रहा है, आप इन्वेस्ट करो, आप बिजनेस करो, टैक्सेशन पॉलिसीज थोड़ी रिलैक्स्ड है इंडिया से। US as as a business opportunity कैसा है और उसके वीज़ा के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स और डिफ़िकल्टीज होती हैं?
ओके, जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो वो अट्रैक्ट करती हैं कि इन्वेस्टमेंट्स आएँ, राइट। इन्वेस्टमेंट्स आना और एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना एक हर कंट्री की एक मेरे ख्याल से पॉलिसी रहती ही है। इंडिया में भी होगी और इंडिया में भी है कि भाई हम चाहते हैं कि फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आए। उसी तरीके से America के अंदर दो बहुत क्लियर वीज़ा कैटेगरीज हैं। एक है ई बी फाइव। अच्छा, ई बी फाइव का मतलब हुआ जो जितनी भी ई बी कैटेगरीज होती है, E B five, E B one, E B two, E B three, ये होगी एम्प्लॉयमेंट बेस्ड इमिग्रेशन, राइट। तो ई बी फाइव उनकी एक कैटेगरी है जिसके अंदर वो कहते हैं टू मिलियन डॉलर्स आप इन्वेस्ट करिए, राइट। एंड that जो जो भी इन्वेस्टमेंट आप दिखाएंगे वो सारा कुछ रिकॉर्ड उनके पास जाएगा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ऑथराइज्ड होना चाहिए। आपके टैक्स रिटर्न्स, आपके आरबीआई, आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे जाएंगे, वो वेरीफाई करेंगे वो डॉक्यूमेंट्स को। उस डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करने के बाद जो आप इन्वेस्ट वहाँ करेंगे तो उसके लिए वहाँ पे जो लॉयर्स हैं वो आपके लिए एक, क्या बोलेंगे, एक, एक प्रोजेक्ट बनाएंगे। उस प्रोजेक्ट में आपको इन्वेस्ट करना है और फिर उसके अंदर टेन अमेरिकन्स को आपने हायर करना होगा और आप वहाँ जाके वो बिजनेस करिए। और after two first you will get a conditional green card, ठीक है। तो क्योंकि वो भी देखना चाहते हैं कि भाई आप एक्चुअली बिजनेस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आपने एम्प्लॉयमेंट जनरेट करी कि नहीं करी। वो जब वो सेटिस्फाई हो जाएंगे आफ्टर टू इयर्स, तो कंडीशन को हटा के फिर आपको ग्रीन कार्ड मिल जाएगा,
परमानेंट मिल जाए।
टू मिलियन डॉलर्स कितना हो गया सर?
परमानेंट हो जाएगा।
सोलह करोड़,
पंद्रह सोलह करोड़।
हाँ, तो अगर किसी के पास इतना है तो इंडिया में ही रहे भाई,
पंद्रह सोलह करोड़।
और सर अगर और
है ना, <laughs> यही मजे करे,
<laughs> सही बात है,
सही बात है।
है ना।
और सर अगर
सही बात।
<laughs>
किसी को ज़्यादा ही चस्का है और वो ज़मीन, ऐसा कुछ है कि ज़मीन ले ले वहाँ पे, बिजनेस भी ना करे पर ज़मीन ले ले पाँच छः करोड़ की, तो वो उस उसमें भी देते हैं का?
हाँ, नहीं हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि उनकी पॉलिसी क्लियर है कि एम्प्लॉयमेंट बेस्ड,
अच्छा।
अच्छा।
कि आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है।
एम्प्लॉयमेंट देनी पड़ेगी गोरों
करनी पड़ेगी।
हाँ हाँ आपको टेन अमेरिकन हायर करने होंगे और उनके लिए आपको टैक्सेशन देना होगा, आपको प्रॉफिटेबिलिटी दिखानी होगी।
को।
टू इयर्स तभी कंडीशनल मिलेगा ना आपको, उसके बाद वो कंडीशन खत्म होगी।
अच्छा।
ओ तो बिजनेस बेसिस पे इतना अच्छा नहीं है America में इन्वेस्ट करना या है?
नहीं, अब जैसे मान लीजिए कि भाई बहुत बड़ी कंपनी है यहाँ पर इंडिया में, राइट, और उनको इंटरनेशनल ऑफिस अपने खोलने हैं, राइट, तो क्यों नहीं, you know, instead कि मैं वहाँ की किसी कंपनी के पास अपना सामान पहले भेजूँ, उसके बाद फिर वो मार्केट करें और उस मार्केटिंग के बाद फिर हमें उनको कमीशन दूँ। इससे अच्छा कि जो बड़ी लार्ज कंपनीज है जो बहुत एक्सपोर्ट करती हैं या इंटरनेशनल सॉफ्टवेयर बनाती हैं, तो वो अपना ऑफिस खोल सकती हैं वहाँ पे, ठीक है ना। तो दूसरी कैटेगरी होगी एल वन, जिसको कहते हैं इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र। आपकी इंडिया में कंपनी है, वो इंडिया की जो कंपनी है उसके अंदर आपके पास एम्प्लॉयज़ हैं, मिनिमम थर्टी एम्प्लॉयज़ होने चाहिए, आपके टर्नओवर जो है टू करोड़ के ऊपर आपका जो बिलिंग होनी चाहिए वो होनी चाहिए, राइट। और फिर अगेन वहाँ की जो जो लॉयर्स हैं वो वहाँ के आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाएंगे, वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट इमिग्रेशन के पास जाएगी, इमिग्रेशन उसको वेरीफाई करेगी, फिर वो मॉनिटर करेगी कि भाई आपका ये जो बिजनेस है ये चल भी रहा है कि नहीं चल रहा, ठीक है ना। तो वो चेक्स एंड बैलेंसेस हैं और होने भी चाहिए, राइट। ऐसा तो नहीं है कि भाई फ्री फ्लोइंग हो जाएगा सबके लिए, तो वो चेक्स एंड बैलेंसेस हैं और वो बहुत ज़रूरी है सबके लिए वो चेक्स एंड बैलेंसेस करना। अगर आप वो पैरामीटर्स पूरे करते हैं तो वो welcome करते हैं।
ओके और सर जैसे कि अभी जैसे compare compare to Dubai only कि दुबई में ऐसा आ रहा है कि आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर दो और आप गोल्डन वीज़ा ले लो, जैसे प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट, तो हम यहाँ से प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं सिर्फ अगर हमें रेजिडेंसी नहीं चाहिए हाँ यूएस की या यूएस में कि हम सोचे कि चलो हमारे रिलेटिव रहते हैं, लेट सपोज मेरा भाई रहता है, मैं सोचता हूँ यार मैं एक घर ले लेता हूँ और वहाँ का रेंट यहाँ आता रहेगा, ऐसा हो पॉसिबल है?
कहाँ की? यूएस की। अगर आप वहाँ प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो प्रॉपर्टी आपके नाम पे तो नहीं होगी, उनके नाम पर होगी।
हम्म अच्छा, हम अपने नाम पे नहीं ले सकते फॉरेन लैंड में।
करेक्ट। तो वो आपके जो डॉक्यूमेंट्स जाएंगे वो किस डॉक्यूमेंट्स, किसके बेसिस पे जाएंगे, वो आपकी कैटेगरी देखेंगे। You have to have somebody in the in US. इसी तरीके से Resident, resident और अ सिटीजन।
Who should be a resident? Okay
जिस तरीके से अब इंडिया के पास ओसीआई कार्ड्स हैं तो, लेकिन एक फॉरेनर तो नहीं आगे खरीद सकता ना यहाँ लैंड, राइट। तो उसको यहाँ एक एक पार्टनर चाहिए होगा, तो वो उसके पास जाएगा, फिर उसकी टैक्सेशन लगेगी।
अच्छा।
फिर अगर आप मान लीजिए कि कोई यूएस सिटीजन है या ग्रीन कार्ड होल्डर है, वो वहाँ पे उसकी प्रॉपर्टी है या वहाँ बिजनेस करता है, वो यहाँ पे भी बिजनेस करता है, तो टैक्सेशन डबल लगेगी उसको। यहाँ पे भी उसका जो इनकम है वो यहाँ पे भी काउंट होगी जो यहाँ कमा रहा है, और यहाँ की इनकम वहाँ पे भी काउंट होगी, तो उसको डबल टैक्स देना पड़ेगा। और इसके लिए मेरे ख्याल से एक सीपीए या chartered accountant can give you a better answer जो इंटरनेशनली देखता है इनको।
सर एक चीज़ और करते हैं इंडियंस की सिटीजनशिप के लिए गोरी लड़की पटा लेते हैं, उनसे शादी कर लेते हैं, तो ये उन्हें आसानी से मिल जाता है वीज़ा या फिर उसमें भी दिक्कत आती है? अगर मतलब वो कैसे देखते हैं ऐसे केस को?
तो ये आप जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, ये वो भी जानते हैं।
अच्छा।
क्यों शादी क्यों करी है? और
है कि नहीं? तो ऐसा नहीं है कि अगर हम ही तेज हैं तो वो नहीं है, वो भी तेज है, ठीक है ना? तो ऐसा बहुत कुछ होता है। और और जो मेरा काम भी रहा था वो कुछ इससे रिलेटेड भी रहा था, जहां हम लोग इन्वेस्टिगेशन भी करते थे, राइट?
अच्छा।
तो ये तो एक कहने में बड़ा आसान है, और जिससे आप शादी कर रहे हो वो भी जानता है कि ये क्यों कर रहा है।
हाँ।
तो जब जिस दिन उसकी मर्जी होगी वो आपका हाथ मरोड़ देगा, ठीक है ना?
सही बात है।
तो मेरे हिसाब से ये बेकार की चीज़ है। तो शादी जो है वो शादी होनी चाहिए, राइट?
बट सर लोग कर तो रहे हैं, उनको वीज़ा मिल भी रहे हैं अगर देखा जाए।
हाँ, तो उसके अंदर होगा भी क्या कि जब वो उनकी चेकिंग होगी और वो चीज़ नहीं क्वालिफाई कर पाएंगे, क्योंकि जब भी ऐसा होता है तो उसमें कंडीशन ज़रूर आती है।
क्या कंडीशन होती है?
जो ग्रीन कार्ड मिलेगा उनको कंडीशनल मिलेगा, ठीक है?
ओके।
वो बीच में वेरीफाई करेंगे, वेरीफिकेशन भी होती है, उनका डिपार्टमेंट है इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए। जैसे हम लोग बात कर रहे हैं ऐसे, तो ये तो बहुत टाइम से चल रहा है, तो इनको मालूम मालूम ही उनको कि यार ये इस वजह से हो रहा है, ठीक है ना?
हाँ।
अच्छा, एक एक सिंपल सा एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको, बहुत बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत फनी भी है।
हम्म।
मैं जब काम करता था तो इमिग्रेंट वीज़ा आया, उनकी फाइल वाइल सब तैयार हो गई, उनका वीज़ा अप्रूव हो गया था। अब उसकी किस्मत ख़राब थी बेचारे की या मेरी किस्मत अच्छी थी, मैं ऐसे गुजर रहा था तो मैंने फ़ाइल देखी, मैंने फ़ाइल उठाई और मैंने फ़ोटोग्राफ देखनी शुरू करी। तो मैरिज सर्टिफिकेट पे उनका लिखा हुआ है अमृतसर में शादी हुई है, फिफ्थ मई दो मतलब उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी एट में शादी हुई है। अब मैं फ़ोटोग्राफ देख रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच, देखा सबने स्वेटर पहने हुए हैं।
हाँ।
अमृतसर के अंदर मई के अंदर आपकी शादी हुई है, आप स्वेटर पहने हो, तो ये कैसे हो सकता है? तो कहीं गड़बड़ है, तो मिसमैच हो गया। तो जब इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि ये तो सारा सब कुछ नकली ही था।
ओ।
तो इंसान जो है जब गलती करता है ना, वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती ज़रूर कर जाता है। वो सोचता है कि यार मैं ही तेज़ हूँ, मैं ही स्मार्ट हूँ। हमको स्पोर्ट्स, मैं स्पोर्ट्स में बहुत बिलीव करता हूँ और खेलता भी हूँ और मैंने मार्शल आर्ट्स भी बहुत करे हैं, तो मेरे हिसाब से मेरा सामने वाला मेरे से ज़्यादा तगड़ा है, राइट? मेरे को उस हिसाब से तैयारी करनी पड़ेगी, बेवकूफ़ी नहीं करनी है। और ये सब मतलब बिल्कुल बेकार की चीज़ें हैं,
हाँ सही बात है।
हाँ।
क्योंकि उसको भी पता है, उसको भी पता है और हमको भी पता है, इनमें से कोई भी टेढ़ा हो गया तो आपने जितनी मेहनत करी है सब ज़ीरो, सारी ज़ीरो।
सही बात है।
सर जैसे अभी कनाडा के लिए, कनाडा में घुसने के लिए डंकी रूट्स अभी भी अवेलेबल है, लोग जाते भी हैं। यूएस में भी ऐसा कुछ है क्या अभी?
देखो, सुनने में बहुत कुछ आता है और ये जानते भी हैं, हम भी रील्स देखते हैं कि बहुत लोग जा रहे हैं, सब कर रहे हैं। अब मेरे हिसाब से वो सबसे सबसे गलत चीज़ है। अब मेरे को एक देशभक्त होने के लिए ज़रूरी नहीं कि मैं आर्मी में ही भर्ती हूँ या मैं पुलिस में भर्ती हूँ या मैं <coughs> गवर्नमेंट में ही काम करूँ। हम लोग सब अपने देश के लिए काम कर रहे हैं और कर सकते हैं और करना भी चाहिए। तो जो डोंकी रूट है, पहली चीज़ तो वो बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं, अपनी लाइफ का रिस्क लेते हैं, राइट? कई लोग पहुंचते हैं, कई लोग नहीं पहुंचते हैं।
क्या कितना पैसा जाता है सर इसमें?
या देखो, क्योंकि हम इस फील्ड से हैं नहीं, हम जानते नहीं, पर जो सुनने में आता है वो बहुत सारा पैसा, उतना पैसा हो तो हम सोचते हैं कि हम उतना कमा लें।
तो सीधे तरीके से भी जा सकते हैं अगर चालीस पचास साठ लाख किसी के पास हो।
मैं वही आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है जो हम ये टॉपिक उठा रहे हैं, क्योंकि जब वो <coughs> डंकी लेके वहाँ पहुँच गए, पहुँचने के बाद क्या, क्योंकि लाइफ तो वहाँ से शुरू होगी ना, जब आप पहुँच गए उसके बाद क्या।
हाँ।
अब मैंने लाइफ में देखा है जिसने वहाँ पे 20, 25, 30 साल लगाए हैं और किसी दिन जिस दिन रेगुलेशन चेंज हुआ या कोर्ट ऑर्डर आया, उसको उन्होंने उठाया और उसके देश में वापस भेज दिया, तो उसकी पूरी ज़िंदगी ख़राब। आपने 30 साल एक जगह लगाए, आप यूज टू हो गए उस जगह के, राइट, और आपकी प्रॉपर्टी है, आपकी फैमिली है, आपने वहाँ सब कुछ बना रखा है, सब एक दिन ख़त्म, राइट। और आप क्या अप्लाई करते हो वहाँ जाके कि मेरे को मेरे देश में ही खतरा है। इससे इससे ख़राब चीज़ क्या हो सकती है? अगर आप इतना सारा पैसा खर्च कर रहे हैं तो आप शुरू से खर्च करिए ना, आप घूमना जाइए, एक जगह जाइए, दो जगह जाइए, अपने ऊपर खर्च करो, आपकी जानकारी बढ़ेगी, ठीक है ना। आज आज हमारे देश के अंदर अगर हम ध्यान से देखें तो माइक्रोसॉफ्ट भी है, याहू भी है, गूगल भी है, फ्लिपकार्ट भी है, सारे कुछ इस कंट्री में क्यों आए? क्यों? क्योंकि जो हमारे जो बच्चे गए थे, उनके पेरेंट्स ने जो सैक्रिफाइस किया था उनको पढ़ाई कराने के लिए, उन्होंने वहाँ जाके कंपनीज को बताया कि यहाँ टैलेंट है, राइट। फिर हमारी गवर्नमेंट ने ओपन डोर्स करे कि आप इन्वेस्ट करो यहाँ आके, वो कंपनीज यहाँ आई और हमारे बच्चों ने उनको करके दिखाया कि यार कितना सारा टैलेंट है यहाँ पर, तो हम वो क्यों नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम सही रूट से जाएंगे, not only कि हमारे को इंडिविजुअली फ़ायदा होगा, उससे अगर हम लार्जर पिक्चर देखेंगे हमारे देश को भी फ़ायदा होगा, ठीक है। हम देश के लिए काम करेंगे, आप समझ लो कितना सारा इन्वेस्टमेंट आएगा यहाँ पर, हम compete करेंगे at the international level, so why not. अगर उतना पैसा तो भाई यहीं इन्वेस्ट कर, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर, उसके बाद घूमने जा, कौन रोकेगा तेरे को? तो वहाँ डर डर के रह रहा है। हम वहाँ जाते हैं, अगर हम सिंगापुर भी जाते हैं, हम च्विंगम को जो है ना वो सोचते हैं कि हम कहाँ फेंकें, यहाँ हम सड़क पे फेंक देते हैं।
सही बात है सर।
तो अगर हम उस चीज़ को ध्यान रखेंगे, अगर हमारा जो यूथ है और जो अभी जो पेरेंट्स जो हैं और जो बन रहे हैं और जो बाहर जाना चाहते हैं, वो अभी से अगर शुरू करेंगे अपने को बिल्ड करना, तो डेफिनेटली बहुत कुछ कर सकते हैं।
सर सेटल होने के लिए क्या सही में बढ़िया है यूएस या इंडिया बढ़िया है, क्या रिकमेंड करोगे आप, थोड़ा बताओ।
देखो हमारे को ऑप्शन था, हमारे को भी ऑप्शन था कि हम बाहर जाके सेटल हो जाएं। हमने सोचा, वहाँ गए, हमने देखा, अपने फैमिली को लेके गए, हमने कहा यार इंडिया से बढ़िया जगह कोई हो नहीं सकती।
सर आप कौन से पार्ट में गए थे यूएस के, कहाँ पे गए थे?
मैं न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया, लॉस एंजलिस, मेरे जितने भी दोस्त हैं आज वहाँ जितने भी रहते हैं, वो सब परेशान है कि इंडिया वापस आना है।
अच्छा जी।
हाँ,
ऐसा क्यों लगा वैसे आपको कि हाँ।
ये बेटर क्यों है? ओके, सो कल्चरली हम लोग कितने स्ट्रांग हैं, राइट। हमारा जो कल्चरल फैब्रिक है, हमारा जो इमोशनल फैब्रिक है, वो कितना स्ट्रांग है। दुनिया कहती है कि बाहर का मेडिकल सिस्टम बहुत अच्छा है, वहाँ पे अगर आप अपॉइंटमेंट लेने जाओ, दो दो महीने बाद की अपॉइंटमेंट मिलती है, सर्जरी आज करानी है,
सही बात है।
दो महीने बाद की सर्जरी। यहाँ जाओ, आपके पास डॉक्टर अवेलेबल है, हॉस्पिटल अवेलेबल है, आपका पूरा दोस्त, आपकी फैमिली, ठीक है ना, आपका नेबरहुड आपके साथ खड़ा है। कोविड में देखो किस तरीके से सब लोग इकट्ठे हुए, उन्होंने किस तरीके से एक दूसरे की हेल्प करी।
सही बात।
बाहर के आप देखो, फोटो देखते थे सड़कों पे पड़े हुए हैं, क्या हो रहा है, उनका पूरा मेडिकल सिस्टम चरमरा गया। हम लोगों ने तो कितनी, मतलब किस तरीके से काम किया। मतलब मैं खुद कोविड का शिकार रहा, मेरी वाइफ कोविड की शिकार रही। Hats off to my family, मेरे बच्चे, उन्होंने वो मेरे को लेके गए। उन्होंने आज जो मेरी ज़िंदगी है वो मेरे बेटा और बेटी की वजह से है, क्योंकि हमारा जो ऑक्सीजन था वो बिल्कुल डाउन हो गया था और हम बिलीव ही नहीं कर रहे थे हमें कोविड है। और जब मैं हॉस्पिटल में रहा तो मैंने पंद्रह दिनों के अंदर बाईस डेथ देखी, ट्वेंटी टू। मैं इनसे बात कर रहा हूँ, ये निकल गए, इनसे बात कर रहा हूँ, ये निकल गए। लेकिन फिर हम सब ने जितने भी वहाँ पेशेंट्स एक दूसरे को सपोर्ट करना शुरू किया, बातें करनी शुरू करी, ठीक है ना, सांस लेना शुरू किया, और उससे जो एक पॉजिटिव एनर्जी आई वो कमाल की एनर्जी थी। मतलब तो इसलिए बाहर जाना ज़रूर चाहिए, देख के आना चाहिए, वहाँ की टेक्नोलॉजी सीखनी चाहिए। मुझे मालूम होना चाहिए कि मैं किससे कम्पीट कर रहा हूँ, मैं अपने देश को अगर कम्पीट करना है तो मैं किन से कम्पीट कर किससे रहा हूँ, ये तो पता चले। फिर आप आओ यहाँ बिल्ड करो। आप शार्क टैंक देखते हैं, उसमें से कितने लोग हैं जो बाहर गए, पढ़ के आए, उन्होंने कंपनीज बनाई यहाँ पर, तो क्यों नहीं, ये सब हम कर सकते हैं, कर ही रहे हैं, जाके रहो।
सही बात है।
एट द एंड अपना देश ही बढ़िया है, इंडिया बढ़िया
अरे सोने की चिड़िया था, है और रहेगा, ठीक है।
बिल्कुल सर।
कितने पैसे हैं यार, आप समझो। और अपॉर्चुनिटीज, क्या हमने सोचा था कभी हम लोग ये पॉडकास्ट करेंगे और यूट्यूब से हमारी इतनी व्यूअरशिप होगी? कहाँ सोचा था जो। और लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है फ्लूइड होना, टाइम के साथ बढ़ते रहना, अपने को चेंज करते रहना, उसके साथ लेके चलेंगे तो फिर why not.
Lovely sir, मज़ा आ गया आपसे बात करके और बहुत सारी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन आज हम लोगों को ज़रूर मिली होगी। तो मैं लोगों को बताना चाहता हूँ, अगर आप सर से कनेक्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है सर की, पर्सनल Instagram भी यहाँ पर स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, आप कनेक्ट कर सकते हैं। कुछ भी आपकी क्वेरी हो बाहर पढ़ने से रिलेटेड तो आप इनको रीच आउट कर सकते हैं। और ऐसे ही मज़ेदार पॉडकास्ट के साथ हम आपको मिलेंगे। Till then bye bye, take care. और अगर आपको लगता है आपको ये इन्फॉर्मेशन किसी को पहुंचानी चाहिए तो बिल्कुल सोचना मत, पॉडकास्ट को शेयर कर देना, क्योंकि बहुत सारे लोग गलत तरीकों से या फिर रिजेक्शंस फेस करते हैं, तो वो ना हो, उसके लिए इन्फॉर्मेशन ही काम आती है। तो प्लीज़ आप सही लोगों तक ये पॉडकास्ट पहुंचा दें और हम मिलेंगे नए पॉडकास्ट से। सर मज़ा आ गया, आप जाते जाते कुछ कहता कहना चाहेंगे?
Thank you so much. I hope कि ये जो पॉडकास्ट था इसके ज़रिए आप लोगों के पास जो जानकारी चाहिए थी, जो मिथ थे, वो मिथ ख़त्म हो गई होंगी।
Please be very very comfortable. आप अपने प्रोसेस पे लगी रहिए। I am sure you all will succeed. Wishing you all the best and thank you all very much. Thank you for
Thank you so
Thank you so much sir.
inviting.
much sir, thank you so much.
Thank you so much.
चलो जी।
Okay जी, मिलते हैं, bye bye.
All right, see you.